नमस्कार, RS Annapurna kitchen में आपका स्वागत है। आज हम व्रत के लिए एक टेस्टी सा नाश्ता बनाना सीखेंगे। तो चलिए बनाना स्टार्ट करते हैं। हमने यहाँ दो आलू छीलकर ले लिया है और इसे पानी में रख दिया ताकि ये काला ना पड़े। आलू जल्दी काला पड़ जाता है, इसलिए हमने उसे छील के पानी में रख दिया था। अब हम इसे ग्रेट कर लेंगे। देखिए, इसे हमने ग्रेट कर लिया है। अब इसे हम दो तीन पानी में धो लेंगे। हमें इसे दो तीन बार पानी से धो लेना है। इसे हमने दो तीन बार पानी से धो लिया है और इसे अच्छे से निचोड़ कर इसका पूरा पानी निकाल लिया है। अब हम इसमें डाल देते हैं ये हरी मिर्च। हमने चार पांच हरी मिर्च काट के डाली है। धनिया पत्ती, आधा छोटा चम्मच धनिया पाउडर, आधा छोटा चम्मच काली मिर्च पाउडर, एक चम्मच जीरा पाउडर, एक चम्मच अदरक का पेस्ट। आप चाहे तो अदरक को ग्रेट करके भी डाल सकते हैं। और तीन चम्मच हम राजगिरे का आटा डाल देंगे और स्वाद अनुसार नमक डाल देते हैं। हमने इसे राजगिरे के आटे में बनाया है। आप चाहे तो कुट्टू का आटा या सिंघाड़े का आटा भी ले सकते हैं। अगर आप बघर खाते हैं उपवास में, जिसे हम सावा का चावल कहते हैं, उसका भी आटा आप ले सकते हैं। अब हम इन सबको अच्छे से मिक्स कर देते हैं। हमें पानी नहीं डालना है, बस इसे इस तरह हाथ से अच्छी तरह मिक्स कर देना है। आलू की नमी से ये अच्छे से मिक्स हो जाएगा। अब तवे पे हम थोड़ा तेल डाल देते हैं और इसे अच्छे से फैला देंगे। अब हमने जो ये मिश्रण तैयार किया था, इसे हम तवे पे डाल देते हैं और हाथ से इस तरह हमें फैला देना है। एक चम्मच लेंगे, चम्मच के हेल्प से हम इसे इस तरह गोलाई में फैला देंगे। और इसे हम ढक देते हैं। पाँच से छः मिनट हमें इसे लो फ्लेम पे पकाना है ताकि ये अच्छी तरह नीचे से पक जाए। अब हम इसे एक बार निकाल लेंगे। पेटेला की सहायता से हम धीरे धीरे इसे निकालेंगे और पलट देंगे। ऊपर में तेल लगा लेते हैं और इसे पलट देंगे।
देखिए, नीचे से अच्छी तरह पक चुका है। इसी तरह ढककर हम इसे पाँच मिनट और पका लेंगे। गैस का फ्लेम लो रखना है। पाँच मिनट के बाद हम इसे फिर से पलट देते हैं। हमने इसे पलट दिया। देखिए, दूसरे साइड से भी ये पक चुका है अच्छी तरह। तो अब हम इसे तवे पर से उतार लेते हैं। व्रत के लिए हमारा टेस्टी सा नाश्ता रेडी है। यह नाश्ता बहुत टेस्टी बनकर तैयार हुआ है। अगर हमारी वीडियो आपको अच्छी लगी हो तो लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें और बेल आइकन ज़रूर दबाएँ ताकि नई वीडियो आप तक पहुँच सके। धन्यवाद।